मैं सूर्यभान सिंह, 363 बैरिया विधानसभा समाजवादी पार्टी का एक छोटा सा कार्यकर्ता हूं और मैं बैरिया विधानसभा से इस बार टिकट के लिए आवेदन भी किया हूं।
जी, आप काफ़ी दावेदार हैं और बैरिया से काफ़ी नामी गिरामी माने जाते हैं, तो आपका एजेंडा क्या रहेगा, किन मुद्दों पे चुनाव लड़ना चाहेंगे आप?
देखिए, शुरू से मैं समाज सेवा के जरिए 363 बैरिया विधानसभा में जाना जाता हूं। मैं हर पीड़ितों के यहाँ कहीं ना कहीं कुछ अगर कोई बात होती है या समाज के अंदर कोई घटना दुर्घटना होती है तो मैं कोशिश करता हूं कि समाज में सेवा करूं। बाद में मेरा राजनीतिक कैरियर है और पार्टी में आवेदन किया हूं। पार्टी अगर इस योग्य हमारे राष्ट्रीय नेता समझेंगे कि इस योग्य है तो टिकट देगी तो मैं लड़ूंगा। तो मैं गरीबों के लिए सबसे पहले मैं काम करूंगा और मेरा पहला प्राथमिकता रहेगा कि जो बाढ़ के कटान से पीड़ित हैं, मेरी सरकार बनती है समाजवादी पार्टी की, तो उनको पुनर्स्थापित करूंगा।
तो जिस तरह से देखा जाता है कि राजनीति में लोग कितने अभी नेता हैं जो जाति की राजनीति कर रहे हैं, क्या उस तरह की राजनीति आप करना चाहते हैं?
नहीं, आप लोग भी देखे होंगे, काफी समय से, लंबे समय से देखे होंगे,
जी
कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो मेरे ऊपर ये आरोप लगा दे कि सूर्यभान सिंह जाति का राजनीति करते हैं, क्योंकि मेरे साथ मैं सबके यहाँ, किसी के यहाँ भी संकट पड़ा, दुख दर्द हुआ, वो पीड़ित व्यक्ति है तो मैं वो किसी जाति का हो उसका मैं सच्चर जाकर के उसका मदद करता हूँ और मुझे रहा नहीं जाता है, चाहे वो यादव हो, चाहे वो बिंद हो, मलाह हो, वो हरजन हो, चाहे ठाकुर हो, किसी भी बिरादरी, चाहे पंडित हो, कि कोई भी मुझे संकट में खोजा, मैं उसके यहाँ गया और उसको हर समय दुख में खड़ा रह करके और मदद किया, समाज में मदद किया। मैं इसलिए नहीं किया कि मुझे टिकट मिल जाए, मैं विधायक बन जाऊं। अब ये मैंने एक आवेदन किया है और राष्ट्रीय नेतृत्व अगर उचित समझेगा कि नहीं ठीक है तो टिकट देगा तो लड़ेंगे, और नहीं देगी तो मैं पार्टी के साथ एक समाज सेवा भी होता है और एक पार्टी का भी सेवा हो रहा, तो समाजवादी पार्टी का सेवा भी होता रहेगा एक समाज सेवा के नाम से।
जी, 5 साल बीत गए, 5 साल चुनाव आ गए, 5 साल में कितना विकास हुआ है बैरिया का, कितना वहाँ के लोग त्रस्त हैं?
देखिए, ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी का अगर रिकॉर्ड उठा के देखिएगा तो आप देखिएगा कि शिक्षा जो व्यवस्था है, मैं कई बार 5 सालों में इसके लिए पत्र लिखा, शिक्षा की व्यवस्था पे जाइएगा, हर स्कूलों में शिक्षक कम है, बच्चे ज़्यादा हैं। स्वास्थ्य पे जाइए, अस्पतालों में जाइए तो अस्पतालों में कोई सुविधा नहीं है, डॉक्टर की व्यवस्था नहीं है। इसके लिए मैं कई बार चिट्ठी पत्र लिखा हूँ और उसका कहिए तो मैं जवाब दिखा दूँ। इसी तरह बिजली के तार जर्जर है। हमारे यहाँ के 5-5 बच्चे मर गए, उनकी मृत्यु हो गई तार के गिरने से, जर्जर तार के गिरने से। क्षेत्र में कई जगह इस तरह की घटना घट गई, उसमें मृत्यु हो गई। तो किस मुद्दे पे सरकार कहती है कि मैं इस पे सफल हूं? आप ही बताइए। केवल धर्म और जाति पे चुनाव नहीं लड़ा जा सकता है भाई। हम लोग भी धार्मिक हैं, हम लोग भी प्रभु श्री राम को मानते हैं, हम लोग भी हर भगवान को पूजते हैं। ऐसा तो नहीं है कि हम लोग धार्मिक नहीं हैं, हम हिंदू नहीं हैं, हम पूजा नहीं करते हैं, तो ये नहीं है। हमारा देश ही सर्वधर्म सर्व समाज का देश है और सर्व समाज का व्यक्ति पूजनीय है। ये राजनीति करने वाले जात और धर्मों में बांट करके अपना रोटी सेकने का काम करते हैं। मैं इसका विरोधी हूं।
तो आज अभी भीम सेना के जो अध्यक्ष हैं जो ये चंद्रशेखर आजाद, उन्होंने आरोप लगाया अखिलेश जी पे कि अखिलेश जी छोटी जातियों को के साथ नहीं काम करते हैं और वो छोटी जातियों को पसंद नहीं करते हैं। कितना सही है ये?
देखिए, राजनीति चमकाने के लिए कोई भी कुछ भी कह दे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अखिलेश, हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश जी हैं, उनके ऊपर तमाम लोग जाति का आरोप लगाते हैं। आप ये बताइए कि हमारे क्षेत्र के स्वर्गीय श्रद्धेय जनेश्वर मिश्रा जी थे, जिनके नाम से इस लखनऊ शहर में एशिया का सबसे बड़ा पार्क बना है, ब्राह्मण थे। हमारे क्षेत्र के पूर्व प्रधानमंत्री श्री चंद्रशेखर जी थे, उनके मृत्यु के बाद उनके पुत्र को लोकसभा के चुनाव में जाकर के टिकट दे करके और जिताने का काम समाजवादी पार्टी के वर्तमान राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी के पूरे परिवार ने जाकर के जिताने का काम किया लोकसभा में। दूसरे बार जब हार गए तो उनको राज्यसभा में भेजने का भी काम किए,
तो मगर क्या कारण है?
ठाकुरों का भी मदद किए। ऐसा नहीं है, हर बिरादरियों पे उनका निगाह रहता है। अब भाई लोग एक लेबल लगा देते हैं राजनीतिक स्वार्थ के लिए कि ये जात का राजनीति करते हैं, ये इनका राजनीति करते हैं। ये जो कुछ दिन चलना चाहते हैं राजनीतिक स्वार्थ में, वही आरोप लगाते हैं। ऐसा कहीं से भी आप देखिएगा तो नहीं है कि राजनीतिक मैं एक छोटा सा कार्यकर्ता था और मेरे पत्र लिखने पे बैरिया विधानसभा में कम से कम 50 करोड़ रुपए का काम गया सड़कों का, और बना भी। आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, एक छोटा सा कार्यकर्ता अगर पत्र लिख दिया हो और उनके पत्र पे अगर कोई भी काम चला गया हो या विकास का काम हुआ हो, मैं दावे से कहता हूं कि आज समाजवादी पार्टी से इस्तीफा दे दूंगा अगर कोई एक लिया करके पत्र दिखा दे कि इस पे काम हुआ है तो।